सीन ये था कि अ, सावी आकर घर पर ये न्यूज़ देती है कि उसने फाइनली इलेक्शन में खड़े होने से मना कर दिया है, जो सुनकर नित्यम बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और सावी थोड़ी टेंशन में है पर बाहर से शो कर रही है कि हाँ मैं खुश हूँ। पर सोनम कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है क्योंकि सोनम के प्लान पे पानी फिर गया और सोनम तो चाहती थी कि वो इलेक्शन में खड़ी हो और उस नित्यम और उसके बीच में दरार आ जाए, पर ऐसा हुआ नहीं। और सोनम बस अभी यही थॉट में है कि अब अब मैं आगे ऐसा क्या करूँ कि इन दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स आ जाए, क्योंकि इलेक्शन में खड़े होने से उसने साफ मना कर दिया जो एक्सपेक्टेड नहीं था। नेक्स्ट प्लान यही है कि बस अभी कैसे भी करके इलेक्शन वाला चीज़ कामयाब नहीं हो पाया तो कौन सी और दूसरी चीज़ होगी जिससे सावी और नित्यम के बीच में दरार आ जाए। तो बस कोशिश यही रहेगी कि वो दोनों आपस में खुश नहीं रहे, क्योंकि सोनम नहीं चाहती कि सावी दालमिया हाउस में रहे। तो let's see आगे क्या करती है। बहुत ही प्राउड मोमेंट है uh, हर इंडियन के लिए। And as you all know कि we are a country of traditions, तो I think India की अकेली ऐसी फ़ीमेल्स हैं जो ट्रेडिशन के साथ साथ अपने करियर्स में आगे बढ़ रही हैं, नाम कर रही हैं, एक इंस्पिरेशन सेट कर रही हैं for many girls like us. And I think would like to thank them all. And काफ़ी अच्छा लगता है कि अभी आजकल जैसे सबके पेरेंट्स भी काफ़ी ब्रॉड माइंडेड हो गए हैं, तो जैसा लड़कियां चाहती हैं, जो बनना चाहती हैं, पेरेंट्स का भी फुल सपोर्ट रहता है, फैमिली का फुल सपोर्ट रहता है। तो I think ये बहुत अच्छी बात है। And specially belonging to a country like India, जहाँ पर पहले ऐसा माना जाता था कि you know लड़कियों को ज़्यादातर घर पे रहना है या हस्बैंड्स जो हैं या जो मेल है वही काम करेंगे, तो वो एक मिथ टूट चुका है और अभी मेल्स और फीमेल्स दोनों बराबर खड़े हैं और आगे बढ़ रहे हैं। अच्छी बात है। I think it's very sad. मैं ऑफ कोर्स वो सारे वीडियोस और वगैरह जो भी होता है जो सर्कुलेट होते रहते हैं सोशल मीडिया पे, uh, वो मैं देखती रहती हूँ। नेचुरल कैलामिटी आई है और जो अच्छी बात नहीं है, काफ़ी लोगों के घर चले गए, गाड़ियाँ बह गई पानी में, रोड्स ही बिल्कुल गायब हो गए हैं। नॉर्थ ईस्टर्न के अगर आप वीडियोस देखेंगे तो there are so many videos where roads are not even visible. तो ये बहुत ही डिस्ट्रक्शन हुआ है देखा जाए तो। प्लीज़ प्रे कीजिए, वही कर सकते हैं कि उनके बेटरमेंट के लिए जो फैमिलीज़ एक दूसरे से अलग हो गए हैं या जिनका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, प्रे करते हैं कि वो जल्द से जल्द इस चीज़ से बाहर आ जाए। और please guys, I mean it's like whenever you record a video like this या किसी का दर्द अब ज, आप जब सोशल मीडिया पे डाल रहे हो कि किसी की फैमिली रो रही है, किसी की माँ रो रही है, तो I think that is a failure of us as humanity और हमें इस पे वर्क करना चाहिए क्योंकि ये बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है और ऐसे वीडियोस बनाकर एक तरह से आप मजाक ही उड़ा रहे हो, सो don't.
अ, बस यही कहना चाहती हूँ कि ऐसे मौसम में जहाँ पर कुछ लोग इस मौसम का आनंद ले रहे हैं, तो कुछ लोग हैं जो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, फ्लड्स आ गए हैं काफ़ी सारी जगह पर। तो एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ to all the audiences that please pray for the families that are suffering and अपने सेहत का ध्यान रखिए, अपने लव्ड वंस का ध्यान रखिए और प्लीज़ प्रे कीजिए। Hi guys, I am Fenil Umrigar and you are watching me on Glitter and Glamour.